हेलो स्टुडेंट स्वागत आपका पाई क्लास इस बाई सचिन मालिक में आज का हमारा टोपिक क्लास नाइन्थ के लिए वक्षीट नमबर 7 तो इसमें देखो क्या कहा रहा है हेलो स्टुडेंट टूडे वी आर गॉइंग टू डिसकस अबाउट लिनियर एक्वेशन यह है यह हमारा टोपिक की लिनियर एक्वेशन्स क्या होती है पड़तो आपने 8 में रखा यह सिर्फ डिविजन वक्षीट चल नहीं और कुछ नहीं है क्यायता है एक mathematical statement, mathematical statement क्या होते हैं, जो तुमारे questions होते हैं, जो language में लिखे होते हैं, ठीक है, या language में कैसे लिखे हो, जिसके अंदर equal का निसान आ जाए, कोई भी mathematical या कोई भी math का सवाल, जिसमें equal का निसान बना आ गया, उसको हम equation कहते हैं, पहले तो हम equation नहीं पता होने चीए, क्या होते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, equation, यानि किसी भी equation में equal to का निसान जरूर आएगा, आगे कहता linear equation in one variable is an equation, वो भी equation है, which is express जो इस तरह की form में हम आपको लिख के दे सकते हैं, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ax plus b बराबर c है, ऐसी भी हो सकती है यहाँ a और b यह हमारे constant है और जो x है, वो हमारा variable है ठीक है, x क्या है हमारा variable अब आगे कहता है x is a variable and has only one solution क्योंकि one variable है तो one ही solution आएगा, two variable होते हैं तो two solution आजाते हैं अब इसको हम linear equation क्यों कहेंगे क्योंकि linear equation वो होती है जिसमें variable की highest power one होती है जो variable है, उसकी highest power हमारी क्या होने चाहिए, one देखो जैसे यहाँ पर x है, x को उपर कोई power दिखाई दे रही आपको, अगर कोई power नहीं दिखाई दे रही तो one है one के लाबा कोछी भी होगी, वो आपको दिखाई देगी जैसे यह बना दिया हमें यहाँ पर x को उपर कोई power लिखी हुई है नहीं लिखी हुई है, तो यह one है, यानि यह linear equation है क्योंकि यहाँ पर equal to को निशान आ गया तो इसलिए linear equation है, equal to से जो इस side left hand side, इसको हम left hand side बोलते हैं, 7 को हम right hand side बोलते हैं, यह तो हमारा हो गया linear equation के बारे में अब example, को statement दे रखिए if you get 9 आपको 9 मिलता है after adding 3 after adding 3 to twice the number twice the number number of saplings the lockdown यानि आपको lockdown के दोरान जो पोधे लगाए हैं, कितने लगाए हैं हमें नहीं पता, मान लिया हमने x लगाए हैं अब कहता, इस जो x number के आपने पोधे लगाए हैं, गर इसको आप twice कर दो, और फिर उसमें 3 add कर दो तो आपको 9 प्राप्त होता है ठीक है, तो how many saplings you planted तो पूसरा पता कितने पोधे लगाए हैं तो x लगाए थे, अब इसको हम solve कर सकते हैं, 2x 9 minus 3 तो यह 3 इधर गया तो sign change हो जाता है, अब यह बन गया 6, अब यह 2 भी हम इसके नीचे ले जाएंगे, देखो 2 इधर multiply में हैं, तो उधर जाके क्या बन जाएगा, divide में यह प्लस माइनस हो जाता है, माइनस प्लस हो जाता है multiply, divide हो जाता है, divide, multiply तो 2 से इसको divide कर तो answer आगया 3, तो हमने 3 plant saplings करे हैं, ठीक है तो यह तो एक simple सा example दिया था, आगे देखो आगे हमें यह पहचानना भी आया के लिए भी कहेगा, कि यह बताओ क्या यह linear equation है, कह रहा is it a linear equation in one variable or not तो हम देखो इस तरह कि अभी हमें नहीं पता चलता है, हम क्या करेंगे, इसमें cross multiply कर लेंगे, तो x minus 3 को 4 से multiply करा, यह रहा और x plus 5 को 3 से multiply करा, इधर करा 4 को x से multiply करेंगे 4x आएगा, 4 को 3 से multiply करेंगे, 12 आएगा तो इधर आगया, और यह इधर चला गया जब 3x इस साइड आएगा तो minus का हो गया 4x minus 3x उधर 15 पहले सी था, और 12 और चला गया, तो plus के हो गया तो 4x में से 3x minus करेंगे, तो x ही बचा, और 12 और यह 27, 27 को इस साइड लिया अब देखो, यह हमारी उसी टाइप क्या गई क्या यह linear equation है, हाँ है क्योंकि x की power 1 आ रही है हमें कुछ भी power दिखाई नहीं दे रही, तो यानि की यह 1 है ठीक है, अब इसी तरह से आपको try yourself करने हैं, चार question दे रखे हैं, कहता है इन में, देखो, अब यह question और यह question यह तो बिल्कुल डिटो इसके जैसे है, अब पूछ कह रहा है, simplify and find out which of the following equation are linear equation in one variable कौन-कौन सी one variable में, देखो इसको तो आपको check करने की ज़ूरती नहीं है इसको तो आप clearly लिख दो, this is in two variable, यहाँ पर x और y दो variable use हो रहें, इसको solve भी मत करो, बताओ भी मत, ठीक है तो इसमें x और y दो use हो गए, तो यह तो one variable में हो ही नहीं सकती, चाहे linear equation हो चाहे ना हो, तो लिख देना clearly, this equation have two variable, so it cannot be a linear equation in one variable आगे करना ही मत, अब माल लोग, इसको आपको करके दिखाता हूँ, वही cross multiply ऐसे, तो 3 की multiply, P plus 5 से और P की multiply, P minus 7 से, यह जाएगा 3P P से multiply करा, 5 से करूँगा, तो पंदर है P की P से multiply करोगे P square minus 7P सब को side ले जाओ इधर 0 बज जाएगा, जब सब उदर चले जाएगे तो P square minus 7P minus 3P और minus के 15, तो P square minus के 10P हो गया, यह जुड़गे आपस हमें, एक जैसे हो गया, तो क्या यह हमारी linear equation है, नहीं क्योंकि P के उपर highest power क्या आगई 2, 1 के इलावा जो भी power होगी, वो आपको दिखाई देगी, और 1 के इलावा कोई भी power आपको दिखाई दे जाए, तो this is not linear equation, वन वेरियेबल तो है क्योंकि P यूज और आवर को यूज नहीं हो जा, लेकिन यह क्या नहीं है, linear equation नहीं है, यह कैसी quadratic equation है, क्योंकि पावर 2 आ गई अब देखो, यह portion बहुत अच्छा दिरखा है क्याता है the perimeter of rectangular mask, यह mask है इसका perimeter, perimeter क्या होता है यह सारी जो boundary होती है यह, इस सारा, इस सारी length को अगर हम जोड़े तो perimeter आ जाता है इसकी width 9 यह जो width है यह वाली यह दे रखिए 9 1 by 2, अगर मैं इसको सही लिखूँँगा mix fraction में, sorry mix fraction में में दे रखा था, हमने perimeter हमें गिवन है कितना? 53 centimeter perimeter का formula भी हमें पता है 2L plus B होता है यह 53 हो गया 2L हमें X दे रखा है माना जो हमने, यह 19 by 2 हो गया 53 हो गया 2 को अंदर multiply करो 2 को जब X से करोगे तो 2X हो जाएगा 2 को जब 19 by 2 से करोगे तो नीचा वाला जो 2 हो गट जाएगा तो यह 19 ही रह गया यह 53 हो गया और 2X 19 को अधर ले जाएगे 53 माइनस 19 2X को जब 53 मेंस 19 माइनस करेंगे 34 आ गया और X 34 अपोन 2 तो यह आ गया 17 centimeter is the answer 17 centimeter आ गया तो this is the answer यही चीज़ी नों नहीं करके देखा रखें हमने इस तरह से कर दी आगे कहता है try yourself अब देखो इसमें क्या कहता है कहता frame the statement of the following equation see what your friends have framed कि इनकी frame करने मतलब है इस तरह से जो language है इस तरह से language में आप इसको बनाओ अपनी language में आप ज़रूरी नहीं है कि दोनों बच्चों की सेम हो किसी भी तरह के साब बना सकते हो जैसे यह है if we subtract 5 from a number we get 0 या by subtracting 5 from a number we get 0 या after subtracting 5 from a number we get 0 ठीक है किसी भी तरह के से after adding 7 to a number we get 40 after adding 3 2 twice a number after adding 3 3 हमने एड करा 2 twice a number we get 56 if we divide a number या by divide after dividing a number by 5 we get another number ठीक है by dividing a number by 5 we get another number या after multiplying a number with 1 by 5 we get another number y ऐसे भी लिख सकते हैं इस से पहले मैं इसको बताता हूँ after adding 9 to twice a number we get 27 अब यह है main इसको आप अपनी language में कैसे लिख सकते हैं अब हम क्या लिखा और है by dividing 6 या after dividing 6 या after dividing 6 या इस तरह से after dividing 6 या पहले यह लिख दो after subtracting 3 from a number if we divide this number by 6 we get 1 by 2 जैसी आपको language आती है आप उस language में इसको लिख सकते हो अपनी simple से simple language में जो भी आप बस उसका meaning सही आना चाहिए चीक है तो इस तरह से बेटर यह worksheet complete होती है यह आपको साफ साफ अपनी copy में सारे sums करने है और अपने अपने teacher को whatsapp पर send करने है धन्यवाद